नमस्कार, मैं हूं अरविंद, Ballot Box में आप सभी का स्वागत है। और आज इस प्रक्रम में जहां हम इस प्रोग्राम के जरिए अलग-अलग शहरों में घूमते हैं और आपको बताते हैं कि क्या कुछ वहां की जनता का व्यू है, चुनाव नज़दीक है, क्या सोच रही है जनता, उस शहर का विकास हुआ या नहीं तत्कालीन सरकार के शासनकाल में, या फिर इसके आ, पिछले आ, सरकार की बात करें या आने वाली सरकार, क्योंकि विधानसभा चुनाव नज़दीक है, उसे हम आ, जानने की कोशिश करते हैं, जनता का मन टटोलते हैं इस प्रोग्राम के ज़रिए। तो यहाँ हम आज पहुँचे हैं मेरठ, ऐतिहासिक और पृष्ठभूमि वाला शहर रहा है ये। गदर की अगर बात करें तो अठारह सौ सत्तावन की चिंगारी यहीं से फूटी थी। उसके और पहले की अगर बात करें तो मैं राष्ट्र के रूप में इसे जाना जाता रहा है। रावण का ससुराल भी इसे कहा जाता है। मध्यकालीन भारत की अगर बात करें तो बौद्ध धर्म का केंद्र भी रहा है ये। अगर आधुनिक भारत की बहुत बड़ी घटना, जैसे मैंने आपको बताया कि गदर की चिंगारी यहीं से फूटी थी। विकास की अगर बात करें तो तेजी से विकास होने वाले नगरों में से एक नगर है। खेलों की बात करें तो खेल की राजधानी भी इसे कहा जाता है। और साथ ही साथ जिस तरह से तेजी से विकास करने वाले नगर के रूप में इसका, इसकी गणना की जाती है, वो विकास उस तरह से अब हुआ या नहीं इस शासनकाल में, या फिर जनता की जो उम्मीदें हैं वो पूरी हुई या नहीं, ये जानने के लिए इस प्रोग्राम में तमाम लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जनता हमारे साथ है, जिसमें स्टूडेंट्स भी हैं, युवा भी हैं और तमाम तरह के फील्ड से जुड़े हुए लोग हैं। वो बताएंगे कि इस शहर की स्थिति क्या रही, किस तरह से विकास हुआ। कुछ पार्टी के नुमाइंदे भी हैं, वो भी बताएंगे कि किस आधार पर वो जनता से जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं, कमियां खामियां क्या रही इस सरकार में और वो किस तरह से अलग काम करेंगे, कैसे लोग उन पर यकीन करें। पहले मैं आपका परिचय करा देता हूं कौन-कौन से लोग हैं, बाकी जनता हमारे साथ है, सीधे इनसे जुड़ेगी, सवाल पूछेगी और हम भी कहीं ना कहीं अपने सवालों के जरिए एक सूत्रधार के तौर पर उन समस्याओं को और आने वाले वक्त में Ballot Box के जरिए किधर जनता जा रही है ये आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। उज्जवल अरोड़ा है हमारे साथ, जो कांग्रेस नेता है, व्यापार मंडल के संरक्षक हैं। इसके अलावा अनिल कुमार जैन है, सामाजिक कार्यकर्ता है हमारे साथ, स्वागत है आपका। अतुल शर्मा जी हैं, सामाजिक कार्यकर्ता ये भी हैं। बलराज सिंह चौहान ये हैं, बलराज सिंह जी पूर्व चेयरमैन हैं, बहुत बहुत स्वागत आपका, कोऑपरेटिव बैंक से जुड़े हुए हैं। अनिल कुमार जंगाला हैं, पूर्व महामंत्री मेरठ बार एसोसिएशन के। संजीव मिश्रा जी हैं, मीडिया से लगातार ये जुड़ रहे हैं, मीडिया स्कूल भी ये चलाते हैं और बच्चों को प्रशिक्षित करते हैं। साथ ही साथ राजेश शर्मा वरिष्ठ पत्रकार ये हमारे साथ हैं। इंद्रपाल सिंह जी हैं, राष्ट्रीय लोकदल से जुड़े हुए। तो ये तमाम लोग जुड़े हुए हैं और बाकी जनता हमारे साथ है। लोग अलग-अलग क्षेत्र से, चाहे स्टूडेंट्स हों या वरिष्ठ लोग या लंबे समय से यहाँ रहने वाले लोग। आ, सबसे पहले मैं उज्जवल अरोड़ा आपके पास आना चाहूँगा। आप कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। आ, अभी हाल ही में जिस तरह से राहुल जी ने तमाम तरह की कोशिशें की, एक यात्रा निकाली और खाट सभाएं हुई, उसको देखा जाए, व्यापार की यहाँ की, आप व्यापार से भी जुड़े हुए हैं, किस तरह की दिक्कतें मेरठ में आप देखते हैं जिसे दूर करना ज़रूरी है और पार्टी से भी जुड़े हैं तो वो कैसे दूर करेगी आपकी पार्टी? बहुत ही संक्षेप में तमाम लोगों के पास चलेंगे।
राहुल जी की यात्राओं से किसानों में एक नया जोश भरा है और उम्मीद जगी है कि अब की बार हमें इंसाफ मिलेगा, किसानों के कर्जे माफ होंगे। किसान बहुत दुखी हैं, व्यापार के लिए सुरक्षित नहीं है मेरठ शहर, पूरे उत्तर प्रदेश ही सुरक्षित नहीं है। पर्सनल लॉ ऑर्डर से फेल है, जिसकी वजह से व्यापारी बहुत दुखी है। रोज किडनैपिंग और आपका चोरी डकैती की घटनाएं बढ़ती चली जा रही हैं। व्यापार को लेकर लोग बहुत परेशान हैं और बाकी भाजपा सरकार आने से।
ठीक है, अनिल कुमार जी सामाजिक कार्यकर्ता हैं, लोगों से आप जुड़े रहे हैं, तमाम तरह की मुश्किलें आपने यहाँ की देखी होगी, किस तरह की मुश्किल सबसे ज़्यादा प्रभावी और कैसे दूर?
इस इस सरकार में तो अपराधियों का ही बोलबाला है और यहाँ का सूतीगंज का इलाका है कि, कि किसी की भी कोई भी गाड़ी आप चुरा के ले जाइए और पाँच मिनट के अंदर वो गाड़ी आपको मिलने की नहीं है और पुलिस कुछ नहीं करती सिवाय कि पैसे उगाने के।
लॉ एंड ऑर्डर आपके हिसाब से उस मामले पर सरकार बहुत ज़्यादा फेल है। अतुल शर्मा, आप बताइए, आप भी सामाजिक कार्यकर्ता हैं, लोगों से जुड़ी रही हैं, किस तरह की और दिक्कतें आप यहाँ पर देखती हैं मेरठ में, किसे आना चाहिए?
देखिए, एक तो मैं ये कहना चाहूँगी कि महिलाओं और बच्चों की तरफ किसी का भी कभी ध्यान नहीं रहा। कोई भी सरकार आई, सरकार चली गई, लेकिन महिलाओं और बच्चों की तरफ कतई नहीं रहा। हाँ, औसतन तीन महिलाओं के साथ रोज़, महिलाएं भी नहीं छोड़ो, छोटी बच्चियों के साथ रेप हो रहा है। आ, हर साल हमारे यहाँ बारह सौ बच्चे जो गुम होने के मेरठ अकेले के आंकड़े हैं, लेकिन उन पर कभी वापसी का कोई हमारे पास दर्ज नहीं है। तो ऐसी कोई सरकार उसका कहीं किसी के एजेंडे में नहीं होता और आगे भी उनका कोई एजेंडा मुझे नहीं लगता किसी और सरकार का भी कोई एजेंडा है।
महिलाओं को लेकर सरकार सजग नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर पर कहीं ना कहीं आप भी कहें कि फेल है। बलराज सिंह जी, आप किस तरह से देखते हैं मेरठ की समस्याओं को?
मेरठ में तो काफ़ी समस्या है। एक तो हमारे लॉ एंड ऑर्डर की है ही मेन, ऊपर से लाइट वगैरह आप कुछ हुआ तो पहले लाइट का सुधार बिल्कुल नहीं था यहाँ पर, और गंदगी बहुत है, गंदगी का सुधार बिल्कुल नहीं होता यहाँ पर। कोई किसी तरह का डंपिंग यार्ड वगैरह नहीं बने हुए कि उसको जाके डाल दें। ई कचरा भी बहुत है, नर्सिंग होम के कचरे भी बहुत हैं। तो किसी इस तरह का मतलब कई माहौल है कि बहुत ज़्यादा प्रदूषण और बहुत हालत ख़राब है यहाँ की।
बहुत हालत खराब है। आपको लग रहा है कि अगर राजनीतिक पार्टियां बेहतर तरीके से शासन प्रशासन ठीक ढंग से करती तो वो चीज़ें दूर हुई रहती जो नहीं हुई है?
जी नहीं, हाँ, अगर पार्टियां चाहे भाई जिनके हाथ में शासन होता है तो उनको करना चाहिए, अगर वो चाहे तो बहुत सारी परेशानी हमारी दूर हो सकती है।
तो आप मानते हैं कि ये सरकार कहीं ना कहीं फेल रही है उन पर कंट्रोल करने में?
नहीं, मेरा तो मानना अब तक कि सभी सरकारें ऐसी हैं, एक ही हैं, बराबर ही हैं, मैं किसी को फर्क नहीं करता, मैं सब बराबर।
सभी सरकारें एक जैसी हैं, सभी सरकारें एक जैसी हैं। बिल्कुल। आपसे हम जानना चाहेंगे किस तरह से आप देख रहे हैं यहाँ की समस्याओं को। समस्याएं लेकर लोग आपके पास आते होंगे, तमाम तरह की दिक्कतें, लॉ एंड ऑर्डर की बात हो रही है, जाहिर सी बात है कि जब लॉ ऑर्डर फेल होता है, लोग आप लोगों जैसे और बार एसोसिएशन से आप जुड़े हुए हैं, किस तरह की दिक्कतें आप देखते हैं और क्या ये आंकड़ा बढ़ा है क्या?
लॉ एंड ऑर्डर का मुख्य मुद्दा जो है वो ये है कि कानून का प्रशासन, कानून की पकड़ नहीं चल रही। हमारी बहुत दिनों से एक मांग चल रही है पश्चिम उत्तर प्रदेश में हाई कोर्ट बेंच की स्थापना।
हम 1981 से लगातार हाईकोर्ट बेंच की स्थापना में लगे हुए। आप ये देखिए, मेरठ जिले के छह टुकड़े हो सकते हैं, मेरठ, बागपत, गाजियाबाद, हापुड़, नोएडा, और इतना बड़ा प्रदेश उत्तर प्रदेश जिसकी आबादी कम से कम 20 करोड़ से ज्यादा है, इसके टुकड़े क्यों नहीं कर रहे, इसे क्यों नहीं बांट रहे भाई? इसका प्रशासनिक, जब ही प्रशासनिक तौर से ये सही हो पाएगा प्रदेश, जब इसके तीन टुकड़े बटे, पूर्वी प्रदेश, पश्चिमी प्रदेश और मध्य में रखा जा। जब तक इसकी कोई भी प्रशासनिक व्यवस्था ठीक और दुरुस्त नहीं चल सकती जब तक प्रदेश बंटवारा ना हो। अब हमने बजाय हाईकोर्ट बेंच के एक मांग रखी है कि अब हम प्रदेश का बंटवारा करके हटेंगे। अगर केंद्र सरकार हमें हाईकोर्ट नहीं देती, क्योंकि अधिकार प्रदेश के बांटने का भी और हाईकोर्ट बेंच का भी केंद्र सरकार का है, तो हम केंद्र सरकार को ये आगाह करना चाहते हैं कि यूपी में भाजपा को वोट नहीं देंगे हम बिल्कुल भी। या तो हमें हाईकोर्ट बेंच दे, प्रदेश का बंटवारा करे, वरना प्रशासनिक दृष्टि से फेल होने के कारण भाजपा को जब भी वोट यहाँ मिलेंगे जब यहाँ का हाईकोर्ट बेंच देंगे या प्रदेश का बंटवारा करेंगे।
आप प्रदेश के बंटवारा क्या इतना जरूरी है, उसके बिना शासन यहाँ बेहतर नहीं हो सकता आपके साथ?
नहीं हो सकता बिल्कुल भी, क्योंकि उत्तर प्रदेश पूरी दुनिया के छठे नंबर का देश के बराबर है और इसके बराबर इसमें से छह भी टुकड़े कर दिए जावें तो जब जाके बेहतर प्रदेश बन पाएगा।
संजीव मिश्रा जी हमारे साथ हैं, मीडिया स्कूल से जुड़े हैं, लगातार आप पत्रकारिता में अपनी एक धमक रखते हैं। आ, किस तरह से आप देख रहे हैं इस पूरी समस्याओं को और समाधान क्या?
देखिए, सभी ने कहा कि लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है, ये बिल्कुल लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर के अलावे भी कई प्रॉब्लम्स हैं। लोकल स्तर पे महिलाएँ यहाँ सुरक्षित नहीं हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं, माँ बाप घबराए हुए परेशान रहते हैं कि वापस आ पाएंगे भी या नहीं आ पाएंगे। इसके अलावे सफाई यहाँ की समस्या है, यहाँ की समस्या स्वास्थ्य है, मरीज अक्सर परेशान आपको दिखेंगे, हॉस्पिटल्स में उनके लिए बेड नहीं है, ये दिक्कतें हैं। स्कूलों में शिक्षकों की कमी है, बेरोजगारी सभी जगह की समस्या है।
तो ऐतिहासिक सांस्कृतिक शहर है और कमोबेश जिस तरह से दूसरे शहरों की समस्याएं रहती है, यहाँ भी वो चीज़ें विद्यमान है, यानी कहीं ना कहीं सरकार इसे जो है मेंटेन करने में फेल रही है।
और यहाँ भी।
हमारे साथ राजेश जी भी हैं, राजेश जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, किस तरह से आप देख रहे हैं इसे?
देखिए भाई साहब, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, अब ये सपा है, 2012 में जब चुनाव हुआ था तो लोगों को कहीं ना कहीं ये था लोगों के मन में कि सरकार जो है बेहतर विकल्प हो सकती है, अच्छा विकास कर सकती है। पर इस सरकार ने भी क्या किया कि जो इस पूरी जनता के खून पसीने की कमाई का पैसा था वो सब आपने लैपटॉप में बांट दिया, कन्याधन में बांट दिया, आपने इधर उधर बांट दिया। चलो ये कोई बात नहीं, बांट दिया अलग बात है, पर जो आपने इतने अरबों रुपए के जो आपने जो लैपटॉप बांट दिए, कम से कम ये तो देखते कि उन्हें किन हाथों में दे रहे हो। आप किसी इंजीनियर स्टूडेंट को देते, किसी IT के स्टूडेंट को देते तो उसका रिजल्ट निकलता। आपने तो अपने पॉलिटिकल हित साधने के लिए जनता की खरबों रुपए कमाई ऐसे बांट दी, तो बताइए विकास कहाँ होगा?
विकास कहाँ होगा? हमारे साथ
और नहीं, आप मैं बताना चाह रहा हूँ आपसे, आप देखिए तमाम पॉलिटिकल पार्टियां हैं, सब लोग कहते हैं कि हम महंगाई कम करेंगे। इस देश में सबसे बड़ी समस्या जनसंख्या है।
लोग लगातार पिछले पचास साठ साल में हमने चार पाँच करोड़, चार पाँच हज़ार करोड़ डॉलर रुपए इसलिए खर्च कर दिया कि जागरूकता लाओ। इस समय इस समय ज़रूरत है जनसंख्या पे कानून लाने की। संसद में जनसंख्या पे कानून लाए, जनसंख्या थोड़ी कम होगी तो देश में विकास होगा, अदरवाइज़ विकास नहीं होगा।
इंद्रपाल सिंह जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आरएलडी से जुड़े हुए हैं। आप किसानों की समस्याओं के लिए आप लोग लगातार उठाते रहे हैं, चौधरी अजीत सिंह और या यहाँ की अगर पूरे व्यवस्था को देखा जाए, किस तरह से आपको लग रहा है कि समस्याएं दूर होंगी?
देखिए, यहाँ आज पूरे देश के अंदर जो राजनीति हो रही है उस पर तीन चीज़ पर प्रहार हो रहा है। पहला किसान पर, दूसरा नौजवान पर और तीसरा महिलाओं पर। ना तो यहाँ देश में नौजवान की चिंता है, ना किसान की चिंता है और ना महिलाओं का सम्मान है। क्योंकि जब सरकार के पास जो वादे किए थे सरकार ने, अब भाई हम रोजगार देंगे, आज सरकार के पास ये आंकड़े नहीं है कि कितने बच्चे आई बी टेक और एम टेक करके घूम रहे हैं, कितने बच्चे ग्रेजुएट घूम रहे हैं। क्या तुमने उनको वादा किया था? केंद्र सरकार इस मुद्दे पर फेल है। कानून व्यवस्था के मुद्दे पर अगर हम देखा जाए तो उत्तर प्रदेश सरकार एक निष्पक्ष जो शासन चलाना चाहिए था उसने नहीं चलाया, और यही व्यवस्था के कारण आज समाज में एक माहौल खराब करने
लेकिन महागठबंधन में तो आप लोग साथ जा रहे हैं।
महागठबंधन में जो साथ जा रहे हैं, जिस तरह का वातावरण भाजपा इस प्रदेश में फैलाना चाहती है, भाजपा को रोकने के लिए हमारे नेता का वो हर, हर हद तक जाने को तैयार है।
लेकिन देखिए, सिर्फ भाजपा को रोकने के लिए महागठबंधन बनाया जाना, ना कि विकास को लेकर, सही मानते हैं आप इसे?
ये बर्बादी के रास्ता कैराना का मुद्दा होना चाहिए, किसान का मुद्दा होना चाहिए, नौजवान का मुद्दा होना चाहिए, या शिक्षा का मुद्दा होना चाहिए, या महिला का मुद्दा होना चाहिए। जब वो इस तरह का वातावरण पैदा करेंगे तो क्या विकल्प रहेगा?
चलिए ठीक है, आप ही के पार्टी से राजेश शर्मा जी हमारे साथ हैं, पुराने कांग्रेसी रहे हैं आप। आप किस तरह से देख रहे हैं यहाँ की समस्याओं को और कैसे दूर होगी?
देखिए, मेरठ की समस्या अभी एक साथी ने कहा, यहाँ करीब 40-45 साल से बेंच की मांग कर रहे हैं, तो हम सारे लोग बेंच के प्रति समर्पित हैं। दूसरे, ये प्रदेश अनमैनेजेबल है, कोई समस्या हल नहीं हो सकती जब तक प्रदेश का बंटवारा नहीं होगा। माननीय अजीत सिंह जी ने हरित प्रांत का नारा उठाया, उसके लिए काम किया। मेरे जैसे मामूली लोगों ने बड़ी बड़ी यात्राएं की कि ये प्रदेश बटे। इस देश में जहाँ जहाँ प्रदेश छोटे बने वहाँ विकास हुआ है। तब तक न कानून व्यवस्था सुधर सकती न प्रगति हो सकती जब इस प्रदेश का जब तक बंटवारा नहीं होगा।
एक नज़रिया ये भी है, आ, बाकी आप फिर से आप लोग पास आऊँगा कि प्रदेश का बंटवारा भी हो। आ, तो ये तमाम लोग जिन्होंने जिनसे हमने बातें की, आ, कहीं ना कहीं एक जनता के बड़े समूह से ये लोग जुड़े हुए हैं, प्रतिनिधित्व करते हैं, उन्होंने अपनी अपनी बातें रखी, यानी उन जनता के विचारों को इन्होंने आ, सामने रखा। वो जनता भी हमारे साथ है, स्टूडेंट्स हैं, महिलाएं हैं और लड़कियां हैं, साथ ही साथ और भी लोग हैं, उनके पास भी आना चाहूँगा, जानना चाहूँगा कि उनकी दिक्कतें क्या हैं जो ख़ास तौर से ज़मीनी स्तर की दिक्कतें हैं।
आपसे शुरुआत करता हूँ, ज़मीनी दिक्कतें आपको क्या लगती है यहाँ पर मेरठ में रहते हुए?
मुझे तो कोई दिक्कत नहीं लगती है। ये है कि गरीब लोगों को भी कुछ मिलना चाहिए और गरीबों को जो परेशानी हो रही है उसकी दिक्कत मैं आपको बताना चाह रही हूँ।
गरीबी, गरीबी एक बहुत बड़ी दिक्कत है। आप आपके हिसाब से?
सबसे बड़ी ट्रैफिक जाम की समस्या है।
ट्रैफिक जाम
जी, चौराहे पे पुलिस वाले तो खड़े होते हैं, लेकिन वो पैसे लेने के खड़े होते हैं।
कौन दूर करेगा आपके हिसाब से?
आम जनता ही करनी चाहिए।
ठीक है, हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन कहीं ना कहीं आ, शासन और प्रशासन की भी जिम्मेदारी है। चुनाव नज़दीक है, बदलाव हम ही लाएंगे। बदलना चाहेंगे इस सरकार को?
बिल्कुल बदलना चाहेंगे।
किसको लाना चाहेंगे?
हम, हम नहीं बताएंगे।
अभी नहीं बताएंगे, चर्चा करेंगे, ठीक है, लेकिन इतना तय है कि बदलाव चाहते हैं आप। आप बताएंगे किस तरह की दिक्कत?
अ, यहाँ पर तो मैं बताऊँ अगर दिक्कत तो बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, क्योंकि हम लोग एनजीओ से हैं, सारथी संस्था मेरी एनजीओ है, और इसमें हम लोग ज़्यादातर देखते हैं कि महिला उत्पीड़न बहुत आता है, ड्रग्स की समस्याएं यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो गई हैं, छोटे-छोटे बच्चे भी ड्रग्स लेने लग गए हैं, अधिकारियों से बताया जाता है, उसके बाद भी इसके ऊपर ज़्यादा कुछ काम नहीं होता है, तो हम लोगों को ये सब दिक्कतें बहुत देखनी पड़ रही हैं।
ठीक है, तो यहाँ भी कहीं ना कहीं लॉ एंड ऑर्डर की समस्या आप बता रही हैं और इसमें बार बार ये बात निकल कर आई कि सरकार इसमें फेल है। आप
जी, महंगाई भी बहुत हो गई है और अपराध, महिलाओं के प्रति कोई सरकार कोई सजग नहीं है, कुछ भी बहुत ज़्यादा अपराध हो रहे हैं और बस ये करप्शन बहुत फैला हुआ है।
सब ये स्थितियां हैं और कहीं ना कहीं दूर करने की ज़रूरत है इन्हें। आपको लगता है कोई पॉलिटिकल पार्टीज अभी इस स्थिति में है कि उसको अगर हम समर्थन दें, वोट दें तो वो इन सबको दूर कर पाएगी?
आ, लेकिन अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, समय आने पे पता चलेगा, समय आने पे।
समय आने पे, ठीक है, बड़ी बात है।
लेकिन बढ़ती घटनाओं के जैसे चल रहा है उसमें सबसे ज़्यादा जिम्मेवार प्रशासन है, हमारी पुलिस प्रशासन। कोई सुनवा नहीं है, घटना होकर निकल जाती है, कोई ध्यान नहीं देती। अगर वो भी थोड़ा अपना सतर्क रहे तो घटनाएं कम होंगी। बाकी सबसे बड़ी जिम्मेवारी जो पुलिस नहीं निभा रही।
प्रशासन को लेकर भाई साहब आपके पास आना चाहूँगा, क्या लग रहा है आपको अगर इस बार आप वोट देंगे तो किस आधार पर, पार्टी को देखकर या कैंडिडेट को देखकर?
सबसे मेन बात यह है कि फर्स्ट कैंडिडेट, इसकी बैकग्राउंड कैसी है, कैसा कैंडिडेट है हमारा, हमारे लिए क्या फेवर करता है, आम आदमी के लिए क्या करता है, किसानों के लिए क्या करता है, क्योंकि हम किसान फैमिली से हैं।
अच्छा,
और हमने जो है एक देखा है कि बीजेपी ने एक फसल बीमा कराया, इंश्योरेंस कराया है फसल का, और वो बिना पूछे किसानों से उनके अकाउंट से ऑटोमेटिकली करवा के बीमा करा दिया। किसान के अकाउंट में पैसा है नहीं है, उसकी क्या मजबूरी है, इस बारे में कोई डिस्कशन नहीं है। किसी का करा पैसा उठाया बीमा की, आपका हमने जाके बैंक में हमारे पैसा का क्या करा, बोल रहे हैं कि उसका इंश्योरेंस करा दिया आपकी फसल का। मैंने कहा हमारी फसल का वो कुछ वो तो मिलता नहीं है, हमें मुआवजा नहीं मिला, पैसा नहीं मिला, उसका उल्टा और इंश्योरेंस करा दिया। तो एट ए टाइम मतलब किसानों के बारे में कोई सोचता नहीं है। हम लोग मिडिल क्लास के लोग हैं और इस एटी परसेंट किसान के ऊपर देश निर्भर करता है।
पश्चिम उत्तर प्रदेश की एक बहुत बड़ी समस्या चौधरी चरण सिंह की भूमि रही है यहाँ पर, लेकिन यहाँ किसानों की दिक्कतें इस तरह से आ, कि वो कम होने के नाम नहीं ले रही हैं और उस पर ध्यान भी नहीं दिया जा रहा है। ये तमाम कुछ स्टूडेंट्स भी हमारे साथ हैं, ज़रा इनका भी ओपिनियन लेते हैं। आपसे शुरुआत, किस तरह से आप मेरठ को देख रहे हैं, कौन सी दिक्कतें जो सबसे ज़्यादा प्रभावी?
सर मेरठ में सबसे बड़ी दिक्कत पानी की है। तो पानी एक तरफ पीने का पानी है वो भी स्वच्छ नहीं है, गंदा है बहुत ज़्यादा।
ये भी एक दिक्कत है, कैसे दूर होंगी ये सब चीज़ें, कैसा लगता है आपको?
सर गवर्नमेंट को ही कुछ करना पड़ेगा।
और हमें भी कुछ करना ही पड़ा।
हमें भी कुछ करना पड़ेगा, हम युवा हैं, हम बदलाव लाएंगे। आ, वोट देते होंगे आप, इस बार भी देंगे शायद। किससे वोट देंगे, कुछ सोचा है?
अभी नहीं सर।
अभी नहीं सोचा है। बदलाव की जरूरत आप महसूस करते हैं?
यस सर, बहुत।
बदलाव की जरूरत महसूस। आप बताइए, आप यहाँ मेरठ को किस तरह से देख रही हैं, किस किस तरह की प्रॉब्लम आप लोगों को फेस करनी पड़ती है?
मेरठ में ज़्यादा तो वुमेंस के लिए इनइक्वालिटी है और चेन स्नैचिंग बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और लॉ ऑर्डर की भी है और हमें इसको सुधारना चाहिए। हमारी सरकार को इस पर मतलब काम करना चाहिए।
सरकार को काम, आप किस तरह से देख रही हैं?
सर यहाँ पे बहुत ज़्यादा करप्शन है तो इस पे अगर अपना गवर्नमेंट सुधार करे तो अच्छा रहेगा। करप्शन बहुत है यहाँ पे।
करप्शन बहुत है, ये चीज़ें बार बार निकल कर रही है। यूथ बड़ी संख्या में हमारे साथ बने हुए हैं और, और जुड़ते भी जा रहे हैं। आ, कहीं ना कहीं युवाओं की तरफ पॉलिटिकल पार्टीज लगातार ध्यान दे रही है। जिस तरह से हमारे देश को युवाओं वाला देश कहा जा सकता है, साठ प्रतिशत से ज़्यादा युवा हैं, तो जाहिर सी बात है कि आ, कौन सी पार्टी आए, आ, देश किस दिशा में जाए, काफ़ी हद तक ये युवा तय करते हैं। आ, ये लोग बैठे हुए हैं, आपसे जानना चाहेंगे आ, इस शहर के बारे में, प्रदेश के बारे में, देश के बारे में, आ, कैसे दिक्कतें, कैसी दिक्कतें आप देखते हैं और कैसे ये सब दूर होंगी, खासतौर से अगर पॉलिटिकल टर्म को ध्यान में रख के देखा जाए तो।
देखिए, मैं तो युवा हूँ, मैं युवा की बात करूँगा। अगर युवा को उल्टा करूँ तो वायु होता है, वायु फ्री इन्वायरमेंट में घूमती है, जो है हर युवा फ्री होता है वो हर फील्ड में काम करने के लिए। मैं इंजीनियरिंग स्टूडेंट हूँ, यहाँ पे कम से कम 30-40 इंजीनियरिंग कॉलेज हैं जिससे उन्हें अच्छी एजुकेशन नहीं मिलती और बच्चों का प्लेसमेंट नहीं होता, तो वो गलत रास्ते पे जाते हैं। मैं और बातें कम बताऊंगा कि मैं पूरब से हूँ और 1000 किलोमीटर दूर से हूँ, मेरी यहाँ पे सिक्योरिटी भी नहीं हो पाती, उस सिक्योरिटी को लेने के लिए कोई जिम्मेदार भी नहीं है, तो ये सब प्रॉब्लम है। अगर उन्हें एजुकेशन, अच्छी एजुकेशन नहीं मिलेगा तो अच्छी उनका प्लेसमेंट नहीं होगा और ये सब उनके लिए प्रॉब्लम होगी।
जाहिर सी बात है कि ये सब दिक्कतें हैं, सरकार को इन सब दिक्कतों पर ध्यान देने की ज़रूरत है जो कहीं ना कहीं अब तक दूर नहीं हुई हैं। भाई साहब भी हमारे साथ हैं, अपना नाम बताइए।
नितिन माहेश्वरी जी। मैं सबसे पहले तो एपीएन चैनल का धन्यवाद करता हूं कि मुझे यहाँ तक बोलने का मौका मिला।
नितिन जी, दर्शकों को बता दूं कि दिव्यांग जन विकास समिति के अध्यक्ष हैं और उनकी कुछ मांगे हैं, दिक्कतें हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे किस तरह की दिक्कत और क्या चाहते हैं आप।
जी। हमारी मात्र यूपी सरकार कोई सी भी रही हो या केंद्र सरकार, दिव्यांग समाज के लिए किसी ने नहीं सोचा। यहाँ तक कि इस केंद्र सरकार के मंत्रियों या यूपी सरकार के मंत्रियों, सब नहीं दिव्यांग समाज का शोषण करना सीखा है। हम अपने ज्ञापन लेके जाते हैं तो हमें धक्का दे करके भगा दिया जाता है। हम अपनी मांग अपने जनप्रतिनिधियों तक नहीं रख सकते। मात्र हमारी तीन सौ रुपए सुप्रीम कोर्ट, प्रदेश सरकार, केंद्र सरकार को बार बार कह रही है कि सभी विभागों में कोटा पूरा किया जाए, किसी भी विभाग में कोटा पूरा नहीं है।
नितिन जी, कब से ये मांग आप उठा रहे हैं?
ये करीब हमें दस दस बारह साल हो गए।
तो अब ये बताइए कि साढ़े चार साल से ज़्यादा वक्त अब तो कार्यकाल खत्म होने जा रहा है इस सरकार का, तो कहीं ना कहीं संतुष्टि दिख रही है, सरकार बदलेंगे आप लोग?
बिल्कुल बदलेंगे, हम उस सरकार को वोट देंगे जो हमारे दिव्यांग समाज के बारे में सोच सकता है। जो सरकार, जो जनप्रतिनिधि दिव्यांग समाज के, अब ये तो समय बताएगा कौन है, लेकिन जो दिव्यांग समाज बदलाव है।
कौन लगता है वो? लेकिन बदलाव बदलाव तय है, बदलाव है, बदलाव के लिए ये भी आ, बात कर रहे हैं। और भी तमाम लोग जुड़े हुए हैं, आप बताना चाहेंगे कुछ?
जी बिल्कुल, मैं विकलांग एकता परिवार समिति से अनुज शर्मा सबसे पहले एपीएन चैनल का धन्यवाद करना चाहता हूँ और बताना चाहता हूँ कि केवल वर्तमान सरकार की कि लैपटॉप बांटने से, कन्या विद्या धन बांटने से और बाकी ये बेरोजगारी भत्ता बांटने से पब्लिक की समस्याओं का समाधान नहीं होना, विकलांग समाज का तो होना ही नहीं, क्योंकि महज तीन सौ रुपये में आज विकलांग समाज जो कि सरकार के द्वारा उसे भीख दी जा रही है, वो अपना रोजगार नहीं कर सकता, अपना जीवन यापन नहीं कर सकता। ऐसे स्थिति में यह है कि या तो प्रदेश सरकार इसे पेंशन को बिल्कुल पूर्ण रूप से बंद ही कर दे, इसे सेना के राहत कोष में डाल दे, या उनकी पेंशन इतनी वृद्धि हो ताकि जीवन यापन कर सके, और अगर पेंशन नहीं कर सकते तो उनकी योग्यता के आधार पर रोजगार कराएं।
बहुत ही
आज प्रदेश सरकार के मंत्रियों का इतना मतलब गंदा रवैया है कि विकलांग अपनी मांग को लेकर उनके पास जाने में हिचकिचाता है, क्योंकि उनकी समस्याओं का समाधान सरकार अब तक कुछ भी नहीं कर पाई है।
ये स्थिति है, तमाम तरह की ये आ, रियल ग्राउंड पर ये सब दिक्कतें हैं आ, जिन्हें दूर करने की ज़रूरत है। आ, तमाम युवा हमारे साथ जुड़े हुए हैं। एक और अहम बात आप लोगों से मैं जानना चाहूँगा, सरकारें चाहे पिछली सरकार रही हो, ये सरकार रही हो, या जिस तरह के तमाम पार्टियों के लोग दावा कर रहे हैं, आ, कहीं ना कहीं प्रलोभन देने की कोशिश की जाती है। आ, वो बताने की ज़रूरत नहीं है किस तरह से कभी लैपटॉप को लेकर, कभी मोबाइल को लेकर, या फिर तमाम तरह की यात्राएं निकाल कर वादे करके, क्या उन वादों पर भरोसा किया जा सकता है या करते हैं आप लोग, उसकी वजह से भी कहीं ना कहीं वोट खिसकता है, उस तरफ आकर्षित होते हैं आप लोग?
जो वादे किए हैं उन्हें प्रदेश सरकार ने उनको पूरा भी किया।
ठीक है, ठीक है, आप बोलिए।
जो सपा सरकार ने वादे किए थे लैपटॉप वितरण जो भी क्या नाम है भत्ते सत्ते के, वो सारे सरकार ने पूरे किए हैं। और पिछले साढ़े चार साल में समाज सरकार ने ज़्यादातर जो वादे थे वो पूरे किए हैं। मैं नहीं समझता कि आज तक हिंदुस्तान के
अब तो मोबाइल देने की बात कही जा रही है, वो मोबाइल तब दिया जाएगा जब वो सत्ता में आ जाएंगे, फिर दोबारा सत्ता में वापसी होगी।
नहीं, वो बिल्कुल देंगे, अगर उन्होंने वादा किया तो वो जरूर पूरे करेंगे, क्योंकि चार साल उन्होंने ज़्यादातर जितने वादे किए थे वो प्रदेश सरकार ने पूरे किए हैं।
आप लोग भी, आप लोग भी सहमत हैं कि इस तरह के वादों का असर पड़ता है वोट बैंक पर? कोई बोलना चाहेगा?
मैं तो एक ही बात रखूंगा डॉक्टर योगेश तंवर कि किसानों का भुगतान हो जल्दी से जल्दी, चाहे केंद्र सरकार करे या राज्य सरकार करे, क्योंकि किसानों की बदहाली बहुत ज़्यादा है इस क्षेत्र में, ठीक है ना, और उसके मूल्य निर्धारण होना चाहिए। और जो गन्ना बकाया है वो केंद्र सरकार की जिम्मेदारी बनती है, ठीक है ना, कि वो प्राइवेट जितने भी मिले हैं उनका कर्ज माफ कर रही है, जबकि वो पैसा किसानों को बतौर ब्याज के मिलना चाहिए। मेरी बस यही रिक्वेस्ट है इस चैनल।
किसानों की समस्याएं जो बार बार निकल के आ रही हैं और दावे और वादे की अगर बात की जाए, आपको लग रहा है कि इस तरह के जो वादे किए जाते हैं उनका फर्क पड़ता है?
नहीं नहीं, असल में क्या है सर, ये तो सब चुनावी स्टंट होते हैं भाई। यहाँ की भारत देश में जो है सेवेंटी परसेंट जो है यहाँ की जो जनता है वो किसान है। किसानों की बात हर कोई करता है, लेकिन उनके लिए कभी कोई किसी ने कुछ काम किया ही नहीं है अटके भी। भाई सब कहते हैं जब इलेक्शन आता है कि भाई हम गन्ने गन्ने के भाव बढ़ा देंगे या और फसलों के दाम बढ़ा देंगे। मुझे याद है कि अभी ओलावृष्टि हुई थी पिछले साल में, सबको किसी को सौ रुपये पर बीघे के हिसाब से भी पेमेंट मिला है, बाकी सब नेता लोग खा ही जाते हैं, वो तो आप सब लोगों को पता ही है।
तो रियल ग्राउंड की दिक्कतें कुछ और हैं जो हम आपको लगातार बता रहे हैं और यहाँ पर तमाम लोग हमारे साथ जुड़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। सबसे हमने हम बात कर रहे हैं कि आखिर दिक्कतें क्या है। उस साइड में आना चाहूँगा, आप लोग बताना चाहेंगे किस तरह की दिक्कतें हैं और जो दूर होने की ज़रूरत है, आप बताएंगे।
हम युवा सोच और युवा जोश में विश्वास रखते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहीं ना कहीं काम किया है और युवाओं को जोड़ने का काम किया है। इसमें चाहे युवाओं को ग्रामीण क्षेत्रों में लैपटॉप देने का काम किया हो, दूरसंचार क्रांति में इससे एक नई ज्वाला आई है और कहीं ना कहीं समाजवादी एम्बुलेंस, सड़कों का जाल बिछा दिया गया है। हम युवा मुख्यमंत्री से पूरे तरह से संतुष्ट हैं।
चलिए, तो ये इस तरह की दिक्कतें हैं और तमाम लोगों से हमने बातें की, रियल ग्राउंड की स्थिति हमने आपको दिखाई कि आ, क्या है स्थिति यहाँ पर और कैसे दूर होगी, ये भी एक बड़ी आ, समस्या है। और कहीं ना कहीं इन तमाम पार्टियों को जो अभी सत्ता में हैं और या फिर जो सत्ता में आने की दोबारा कोशिश कर रही हो या फिर आ, तमाम अलग पार्टियां जो प्रलोभन दे रही हैं, वादे कर रही हैं, दावे कर रही हैं, ये रियल ग्राउंड की दिक्कतें हमने आपको दिखाई जो सीधे तौर पर प्रभावी हैं। इन पर ध्यान दिए जाने की ज़रूरत है, तभी कहीं ना कहीं इस शहर का विकास होगा, प्रदेश का विकास होगा और फाइनली देश का विकास होगा। तो Ballot Box में फिलहाल इतना ही, मिलूंगा किसी और शहर में, फिलहाल के लिए नमस्कार।